क्रोध से बचने के लिए आज मैं कुछ खास कीमिया मंत्र आपको दे रहा हूं। अगर इन मंत्रों को आपने अपने जीवन में जोड़ लिया तो जिंदगी बहुत मीठी, मधुर, आनंद भरी बन जाएगी। जिंदगी में हमेशा प्रेम मिठास घुल जाएगा। पहला मंत्र जीवन में जोड़ लो, मैं कभी भी राड़ नहीं करूंगा, हमेशा लाड करूंगा। बोलो, राड़ नहीं करूं। राड़ का मतलब समझते हो? राड़ का मतलब क्या होता है? झगड़ा, माथाफोड़ी, छाती कुट्टा, सिरपच्ची, ईर्ष्या, जलन, जलेसी, एक दूसरे को नीचे दिखाने की आदत, इसका नाम क्या है? राड़। और दूसरा क्या है? लाड। लाड का मतलब समझते हो? किसी का लाड किया है? है? अच्छा, आपको यहां पर राड से रखा गया कि लाड से रखा गया? हाँ तो बोलो ना। अब जिंदगी में हमेशा नियम बना लो, हम हमेशा लाड से रहेंगे। जितना आप प्रेम और मिठास से हमसे बोलते हैं ना, अगर आप पत्नी से भी उतना ही प्रेम मिठास से बोलेंगे, हाँ हाँ नहीं नहीं, हाँ नहीं नहीं नहीं, ठीक है ठीक है, कोई झगड़ा तगड़ा नहीं होगा। ज्यादा माथा फोड़ी, ज्यादा छाती कूटा, ज्यादा सिरपच्ची करने का मतलब नहीं है, ज्यादा बहस करने का मतलब नहीं है। जिंदगी में हमेशा ध्यान रखो, परस्पर एक दूसरे के प्रति किया गया विश्वास और एक दूसरे के प्रति रखी गई प्रेम की भावना, चार चीज जीवन में कभी मत तोड़ो। नंबर एक, विश्वास कभी मत तोड़ो। नंबर दो, दिल कभी मत तोड़ो। नंबर तीन, रिश्ता कभी मत तोड़ो। और नंबर चार, वचन कभी मत तोड़ो। क्योंकि जब ये टूटते हैं ना तो आवाज नहीं होती, पर दिल बहुत दुखता है। जब आप किसी का भरोसा टूटते हैं ना तो आवाज नहीं होती। एक आदमी को भरोसा है मेरी पत्नी मर जाए तभी मुझसे झूठ नहीं बोलेगी, और पता लगता है वो महीने में तीस दिन झूठ बोलकर उसके साथ गलत काम कर रही है। सोचो आदमी को कितनी पीड़ा पहुंचेगी। कम से कम उसके सामने कभी झूठ मत बोलिए जिसको भरोसा है कि तुम मुझसे कभी झूठ नहीं बोलते। विश्वास कभी मत तोड़ो, दिल कभी मत तोड़ो, रिश्ता कभी मत तोड़ो, क्योंकि जब ये टूटते हैं ना आवाज नहीं होती, पर दिल बहुत दुखता है। आपको नहीं मालूम, जब एक बेटा वफाई करके अपने माँ बाप से जुदा होता है, पत्नी को लेकर लड़ाई झगड़े करके एक बेटा और शादी के छह महीने बाद जुदा होता है ना, उनकी सब चीजें टूटती है। विश्वास टूटता है, रिश्ता टूटता है, भरोसा टूटता है, वचन टूटता है, दिल टूटता है, कितनी चीजें टूटती है, पर बेचारों की आवाज नहीं होती है। जिंदगी ऐसी होती है। इसलिए अपने जीवन में इस बात का विवेक रखो, मैं कभी भी किसी के साथ राड़ नहीं करूंगा, हमेशा क्या करूंगा। अच्छा बताओ, आप अपने घर में बहू लेकर आए किसके लिए? लाड करने के लिए कि राड करने के लिए? अब सोचो दो साल बाद आप क्या करने लग गए हो? लाड कम और राड ज्यादा।
दो साल पहले आप जिसको बैंड बजाकर लाए थे, आज आप उसी का बैंड बजा रहे हो, ये राड है कि लाड है? हैं? पहले बैंड बजा कर लाए और आज क्या बजा रहे हो? बैंड बजा रहे हो। किसका? उसी का बैंड बजा रहे हो। जो सास आपको बैंड बजा कर लाई थी, अगर आप उसी का बैंड बजाने लग गई तो जिंदगी कैसी मीठी होगी। मेरे भाई, सास सास नहीं होती, जीवन का विश्वास होती है, मन की आश होती है। अगर सास अच्छी वाली निकल जाए ना तो मां से बढ़कर होती है, क्योंकि मां जीवन की सांस देती है और सास जीवन का विश्वास देती है। जिंदगी में इंसान को समझना पड़ता है कि मैं लाड़ वाली जिंदगी जीऊंगा, राड़ वाली नहीं जीऊंगा। एक महिला क्या हुआ, किराने की दुकान में गई। समझते हो किराने की दुकान क्या होती है? जहां पर आटा, दाल, चावल, अटरम पटरम खटरम सटरम ये सब मिलता है। तो जाके कहा, थैला साथ में लेकर गई, बड़ा थैला था। ओ भैया पांच किलो चावल दे। उसने दिया, कहा थैले में डाल दे। क्या अब दो किलो दाल भी दे दे। क्या कहा कि कौन सी? क्या मूंग की दाल, कि वो भी इसमें डाल दे। कहा अब और क्या दूं? कि दो किलो तुअर की दाल दे दे, वो भी इसी में डाल दे। बात तो तब बढ़ गई जब उसने कहा दो किलो गेहूं दे और वो भी इसी में डाल दे। उसने कहा, दुकानदार ने कहा माँ जी करते क्या हो आप, एक ही थैले में चावल और गेहूं और मूंग की दाल और तुअर की दाल। और तब उसका माथा और चकरा गया, कहा दो किलो चना दे और वो भी इसी में डाल दे। तो दुकानदार ने कहा माता जी आपका माथा खिसका हुआ है क्या, कर क्या रहे हो? उसने कहा चुप, दिन भर बहू में घर में पड़ी रहती है, है? और कहती है कोई काम नहीं है, काम नहीं है, ले जाकर दूंगी और कहूंगी अब इन सबको अलग अलग करो, बीनो इसको वापस अलग अलग करो। क्या ग्यारह बजे नहीं, साढ़े ग्यारह बजे नहीं कि बेडरूम में जाती है, मम्मी कोई काम नहीं है, मैं इसलिए लेके जा रही हूं उनको काम देने के लिए। किसी को तंग मत करो, क्योंकि तंग करोगे तो भगवान भी आपको वापस तंग करेगा। और उसको तंग करने के लिए ले जाकर दिया कि इनको चुनो, चुनने के लिए ले जा रही हूं मैं तो। दुकानदार ने कहा भाई जैसी तुम्हारी मर्जी, मेरे तो पेमेंट दो। उसने आठ सौ अस्सी रुपये का बिल बना दिया। तो माँ जी ने कहा मैं तो रुपये नहीं लाई, उधार लूंगी। तो दुकानदार ने कहा मैं उधार नहीं देता। तो उसने कहा ले तेरा माल वापस ले। तो उसने कहा मेरे घर में तीन बहुएं नहीं है। हम <laughs> सबकी ये हालत है, और सब एक दूसरे को रहते साथ हैं पर एक दूसरे के मन हमारा खिलाफ है। रहते हम साथ हैं पर एक दूसरे को सुख की सांस लेते देखकर खुश नहीं होते। सोचो जब आपकी बेटी पीहर से आती है, मैं कोई बहुओं का पक्ष नहीं ले रहा हूं, अभी सासुओं पर भी आता हूं, बहुओं पर भी आता हूं। समझो आपकी बेटी पीहर से आती है और वो चार घंटा आराम से बेडरूम में एसी चलाकर सोई है और आप पूरा खाना बना रही हैं, तो आपको मन में क्या लगता है? अच्छा लगता है कि बुरा? बहू सोए तो बुरा लगता है। जिस दिन बहू का सोना भी आपके मन में अच्छा लगे कि वाह वाह थोड़ी देर तू आराम कर ले, मानकर चलना, इसी दिन से घर में स्वर्ग होना शुरू हो जाता है।
आपको पता है जब कोरोना काल था, हम लोग इंदौर में थे, जा रहे थे हम हैदराबाद, पर जैसे हम इंदौर पहुंचे कि उसी दिन वो लॉकडाउन शुरू हो गया था। फिर हम तीन महीना उसमें रहे, फिर चतुर्मास हमने वहीं किया। उस दौरान एक महिला आई, महिला क्या मतलब एक बहन आई, कोई तीस, अट्ठाईस, तीस साल की थी। कहा गुरुदेव मेरी सास सास नहीं भगवान है। मैंने कहा मतलब? पहली बार किसी बहू के मुंह से सास की तारीफ सुनी। कहा बाप जी आप भी इंदौर में थे, हम भी इसी शहर में हैं, और क्या हुआ, मैं हर साल, मेरा पीहर है मंदसौर, और मैं हर साल अपने पीहर एक महीने के लिए जाया करती हूँ, मई के महीने में जब छुट्टियाँ होती है बच्चों की। पर इस बार तो लॉकडाउन था, तो मैंने मम्मी को कहा मम्मी मैं तो पीहर जा ही नहीं पाऊंगी, मम्मी मैं तो पीहर जा ही नहीं पाऊंगी। तो मम्मी ने कहा बेटा तो क्या ये पीहर पीहर लगा रखा है, पीहर में क्या मिलता है तुझे, साड़ी की बजाय ड्रेस पहनती है, पीहर में खाना मम्मी बनाती है तो आराम से खाती है, यही तो सुविधा है ना तुम्हें पीहर में। चल एक महीने के लिए अब तू पीहर में। क्या कहा? आज से तू घर में एक महीने के लिए ड्रेस पहन, जीन्स पहन, जो इच्छा हो सो पहन, अब एक महीना खाना मैं बनाऊंगी, तुम मस्ती से खा, और इस घर को भी एक महीने के लिए पीहर मान ले और मुझे अपनी मां मान ले। क्या कहा? इस घर को अपनी क्या मान ले? पीहर मान ले और मुझे अपनी मां मान ले। उसने कहा बाप जी कैसे आपको बताऊं, जिंदगी भर पीहर जाने के मनसा सासू मां ने खत्म कर दी, इतना मेरा लाड किया, दिन भर बना बना कर खिलाती, ये खा बेटा ये खा, तू जींस पहन बेटा, जो तेरी इच्छा हो सो पहन, अब एक महीने के लिए ये तेरा पीहर है और इस पीहर में मैं तेरी मां हूं, तेरी हर इच्छा बेटा पूरी करूंगी। और वो महिला कहने लगी बाप जी मुझे पहली बार लगा कि मेरी सास सास नहीं भगवान का अवतार बनकर मेरे घर में आई, जिसने कोरोना काल में मुझे अपने पीहर का सुकून दे दिया। हुँ? जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखना, हर चीज लौट कर आती है, हर चीज लौट कर आती है, कोई आदमी बच नहीं सकता है। एक आदमी बगीचे में गया है, आम देख रहा है दूर से, वाह क्या मीठे मीठे आम हैं। समझो जैसे संबोधि धाम में नीचे आम का पेड़ लगा हुआ है ना, बड़े मीठे आम आते हैं इसमें, रत्नागिरी से आया हुआ ये पेड़ है, पर इतने मीठे आम आते हैं, जब ये आम पक के तैयार होते हैं तो शहर के कई लोग एक एक आम खाने के लिए यहां पर संपन्न लोग आते हैं। रत्नागिरी के आम है, जरूरत से ज्यादा मीठे आम है ये। तो आम के पेड़ को देखा तो तय है क्या मन हुआ होगा, खा लो। अब आंखें तो आम को तोड़ नहीं सकती, पेड़ तक जा नहीं सकती, तो क्या किया होगा, पांव से पेड़ तक गया। अब पांव तो आम को तोड़ नहीं सकते, तो किससे तोड़ा होगा, हाथ को तोड़ा। अब हाथ तो आम को खा नहीं सकते, तो किसमें खाया होगा, मुंह में खाया। मुंह तो आम को रख नहीं सकते, तो कहां गया होगा, पेट में गया। ये सारा काम हुआ कितने में ही खेत का माली आ गया और उसने जैसे ही उसको आम को तोड़ते खाते देखा, उठाया डंडा और पीठ पर दनादन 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 डंडे मारे। अब बताओ इस पूरे आम में पीठ का क्या रोल था?
न उसने देखा, न खाया, न चखा, न चल के गई, कोई रोल था पीठ का, पर डंडे फ्री में पड़ गए। अब आगे देखो, मैंने कहा जिंदगी में हर चीज लौट कर आती है। पांव चलकर गए, हाथ ने तोड़ा, मुंह ने खाया, पेट में आम गया, डंडे पीठ के पड़े, और जैसे ही पीठ में डंडे पड़े तो आंसू कहां पर आए? हर चीज लौट कर आती है। आंखों ने देखा था और आंखों में ही आंसू आए। यह जिंदगी का रोल है, यहां पर कोई आदमी बच नहीं सकता। हर कर्म इंसान का लौट कर आता है। हमसे जुड़ा हुआ एक परिवार है, उनके माता पिता यहां मारवाड़ में रहते हैं, भीनमाल के पास कोई गांव में, और बेटा बहू उधर क्या नाम बेंगलोर में, दोनों ही जॉब करते हैं। एक बार मम्मी पापा की इच्छा हुई, चलो छुट्टियां हैं, गर्मी है, बेंगलोर का मौसम भी थोड़ा सा गर्मी में थोड़ा सा इधर की बजाय थोड़ा सा मीठा रहता है, बेंगलोर का मौसम थोड़ा सदा बाहर रहता है। तो गए वहां पर पता नहीं उनको बहुत पीड़ा पहुंची। बहू ने बिल्कुल भी उनका ध्यान नहीं रखा, समय पर खाना नहीं बनाती थी। जाती वो तो और फ्री हो गई, मम्मी खाना बनाए, सुबह नाश्ता भी वही बना के दे, पति पत्नी दोनों ऑफिस चले जाते, दिन में वही खाना बनाओ, शाम को बनाओ, कोई एक मिनट बैठे नहीं, जुटे नहीं, और बार बार पूछते रहते मम्मी आपका क्या प्रोग्राम है, मम्मी आपका क्या प्रोग्राम है। आजकल एक नई परंपरा चल गई है, जैसे ही माँ बाप बेचारे बच्चों के पास जाते हैं तो बहुएं पहले ही पूछने लग जाती है, मम्मी जी आपका क्या प्रोग्राम है, मम्मी आप इस घर को भी अपने ही घर समझिएगा। मतलब ऐसे ऐसे बोलती है, बेचारे के रहने का मन ही नहीं करता फिर। तो महीने भर वो रहे, चूंकि टिकट बनी हुई थी, पर उन्होंने मतलब इतना ज्यादा उपेक्षा के रूप में रखा अपने माँ बाप को, कोई पूछने भी नहीं जाते कि आपके लिए कुछ खरीद के ला दें, कुछ जरूरत है, कुछ काम है। और तो और जैसे वो आम का मौसम था, आम भी लाती बहू तो अपने कमरे में रखती, खुद खाती, बच्चों को खिलाती, पति को खिलाती, फ्रिज में नहीं रखती कि मम्मी पापा भी खा लेंगे, महंगे आम है, ढाई सौ रुपये किलो वाले आम है। और तो और जब रवानगी का समय आया तो माँ का मन भर आया कि हमने कितनी बड़ी गलती की यहाँ पर आकर बेटे बहू को, और बहू को तो बिल्कुल भी परवाह नहीं। इतना ही नहीं, जब वो रवाना होने लगे तो वो कमरे के बाहर, फ्लैट के बाहर छोड़ने तक, नीचे तक भी छोड़ने नहीं आई कि लोग विदा होने निकल गए, चले आए। माँ ने जाते समय सौगंध खा ली, मर जाऊंगी पर जिंदगी में वापस कभी इस बेटे बहू के पास नहीं आऊंगी। कैसे बताऊं आपको इस सच्ची घटना को, उस महिला ने खुद मुझे ये घटना बताई, उस बहू ने, कि वापस कैसे बात मोड़ लेती है। वो अपने पीहर आती है। कौन? वो बहू एक दिन अपने पीहर आती है और पीहर में उसकी मां बहुत रोती है, कहती है बेटा तेरी भाभी ऐसी झगड़ालू है, इतना तंग करती है, इतना ये करती है, बेटा मेरी जिंदगी नरक बना दी है तेरी भाभी ने। और इतना वो कहती है, माँ की स्थिति को देखकर वो बेटी सुबक जाती है, कहती है बेटा जिंदगी मेरी नरक बन गई। और पता नहीं उसके भीतर की आत्मा जगते उसे लगता है कि शायद ईश्वर ही तो कहीं नहीं लौटा रहा, मैं अपने सास को दुखी कर रही हूँ और ये मेरी सास को यहाँ, मेरी माँ को यहाँ दुखी कर रही है, कहीं ईश्वर इस घटना को दोहरा तो नहीं रहा है कि जो मेरे ससुराल में हुई वो यहाँ मेरे पीहर में हो रही है। वो कहती है मम्मी आप कुछ महीने की इंतजारी करो। वो आती है और आकर अपने पति से कहती है प्लीज़ मेरी इच्छा है मम्मी पापा को एक बार वापस बुलाओ। पति कहता है तूने इतना उनका इंसल्ट किया था, अब तो वो मर ही नहीं आएंगे। वो मम्मी जाते जाते मुझे कह के गई थी बेटा ये हमारा अंतिम बार आना है। वो कहते नहीं एक बार मम्मी को बुलाना है। और वो रोज मम्मी को फिर फोन करती है मम्मी आपको आता है। वो कहते हैं बेटा मेरा आने का मन नहीं आऊंगी। और अंततः बहू कहती है मम्मी जी आज से मैं दूध चाय का भी त्याग करती हूँ जब तक आप नहीं आएंगे। पति कहता है किसका, गांव में महिला का सास का पति कहता है अब ऐसा ही वो कह रही है एक बार चल के आ जाओ, एक बार और लास्ट चल के आ जाओ, मैं आपको कैसे बताऊं। वो बड़े भारी मन से, दुखी मन से, अनमने मन से वहां जाते हैं। बहू उन्हें स्टेशन पर मिलती है, घुटने टिका के प्रणाम करती है, उन्हें बहुत लाड़ प्यार से घर लाती है, एक महीने के ऑफिस की छुट्टी लेती है, रात को कभी पांव दबाना, कभी सेवा करना, गरम गरम नाश्ता, दूध, दोपहर में फल फ्रूट जूस, और उनको घुमाना फिराना। एक महीने के उनको इतनी खुशियां देकर जाती है, इतनी खुशियां देकर जाती है, इतनी खुशियां देती है कि जो सास पिछली बार रोती हुई गई थी कि अब मैं कभी नहीं आऊंगी, वो सास दोबारा रोती हुई जाती है कि भगवान ऐसी बहू सबको दे, बेटा मैं हर साल तुम्हारे पास आऊंगी, बेटा मेरा जाने का मन नहीं करता है। और रोती रोती बहू उन्हें विदा करते, रोती रोती सास जाती है। मैं आपको कैसे बताऊं, ये सच्ची घटना है, हंड्रेड परसेंट सच्ची घटना है। अगर संत झूठ नहीं बोलते तो जो मुझे उस महिला ने बताया मैं आपको बता रहा हूं। उसने कहा साहब मैं दो महीना बाद अपने पीहर गई तो मेरी माँ ने कहा बेटा पता नहीं तेरी भाभी में क्या परिवर्तन आया है, दिन भर मेरी सेवा कर रही है, मेरा ध्यान रख रही है, मुझे दूध चाय नाश्ता पिला रही है। जिंदगी में हमेशा याद रखना, हर चीज लौट कर आती है। ये कोई धारावाहिक बना था यूं ही नहीं बन गया था, सास भी कभी बहू थी, यूं ही नहीं बन गया कि बहू भी कभी सास बनने वाली है, क्योंकि जिंदगी में हर चीज ईश्वर लौटाता है। अगर आप चाहते हैं आपकी बेटी ससुराल में सुखी रहे तो कुछ मत करो, मंत्र है ये। अगर आप चाहते हैं आपकी भाभी आपकी मां की खूब सेवा करे, सोचो सोचो क्या करो, बुद्धि काम कर रही है कि और दूं, भेजा है कि भेजूं, है? क्या करो? अगर आप चाहते हैं कि आपकी भाभी आपकी मां की खूब सेवा करे, कुछ मत करो, आप जिस घर की बहू हो सास की सेवा करनी शुरू कर दो। क्योंकि मैंने इसीलिए कहा राड़ मत करो, क्या करो, लाड़ करो। हमेशा लाड़ की भाषा बोलो, प्रेम की भाषा बोलो, मिठास की भाषा बोलो, आनंद की भाषा बोलो, मनोहार की भाषा बोलो, एक दूसरे को इज्जत देने की भाषा बोलो। आप जब भी जैसे भी मिठास और प्रेम की भाषा बोलेंगे, आप दूसरों के दिलों में राज करना शुरू कर देंगे।
हमेशा प्रेम से रहो। कितनी सी जिंदगी है। अरे जिन भगवान कृष्ण की हम पूजा करते हैं वो किसी की निन्यानवे गलतियों को माफ कर सकते हैं। किसकी? शिशुपाल की निन्यानवे गलतियों को माफ कर सकते हैं। क्या आप अपनी बहू की नौ गलतियों को माफ करने का बड़प्पन नहीं दिखा सकते? अपने बेटे की, अपने भतीजे की, अपने चाचा की, अपने मम्मी पापा की नौ गलतियों को माफ नहीं कर सकते हैं? याद रखना, रात को सोने से पहले जो किसी की एक गलती को माफ करता है, सुबह उठने से पहले भगवान उसकी सौ गलतियों को माफ कर देता है। इसलिए मन में राड़ नहीं, क्या लाड़ पैदा करो। मन में क्या पैदा करो? लाड़ पैदा करो। और जब आप लाड़ पैदा करेंगे ना, फिर आपको उसकी कमी कमी नजर नहीं आएगी। हम जिसे चाहते हैं ना, वो हमें टेढ़ा बोले तब भी हमें अभिनंदन लगता है, और हम जिसे नहीं चाहते वो हमारा अभिनंदन करे तब भी हमें टेढ़ा लगता है। आप जिससे प्रेम करते हैं वो आपसे जो कहे आपको अच्छा लगता है, तो क्यों ना हम पूरी दुनिया से प्रेम करें ताकि दुनिया में कहा हुआ हर इंसान की बात हमें अच्छी लगे। मन बना लो, मैं कभी राड़ नहीं करूंगी, मैं हमेशा क्या करूंगी? लाड़ करूंगी। कितने दिन का साथ है भाई? कोई साठ का हो गया, कोई पैंसठ का हो गया, कोई सत्तर का हो गया, कोई पचहत्तर का हो गया, पता नहीं कब किसकी सांस अंतिम सांस बन जाए। आपको पता है जब हम दुनिया में आते हैं तो तीन ही सांस लेकर आते हैं। पहली सांस जिसका नाम होता है जन्म की सांस, दूसरी सांस जिसका नाम होता है जवानी की सांस, और तीसरी सांस जिसका नाम होता है बुढ़ापे की सांस। हाँ, एक और चौथी सांस लेते हैं, पर उसका नाम चौथी सांस नहीं होता, उसका नाम अंतिम सांस होता है। एक सांस और ली जाती है, उसका नाम क्या होता है? अंतिम सांस। छोटी सी जिंदगी है। एक बुढ़िया बस में बैठी थी, पास में एक युवती आकर बैठी, शैतान लड़की। बुढ़िया बेचारी बहुत सीधी सादी महिला थी, बस का टिकट खरीद के बैठी थी और यात्रा कर रही थी कि अगले स्टेशन पर उत-, उतरना है। और वो जो युवती आकर बैठी उसका काम तंग करना, कभी वो बुढ़िया को नाखून चुभाए, कभी यहां पर ये करे, कभी पांव से उसका पांव दबाए, कभी अपनी चप्पल से उसके अंगूठे को दबाए। पर बुढ़िया <laughs> शांति से बैठी रही। उसे लगा यार ये बुढ़िया कौन सी मिट्टी से बनी है। मैंने चूंटी बोड़ दी इसके, जवाब नहीं दिया। मैंने अंगूठा अपने चप्पल से दबाया, जवाब नहीं दिया। मैंने इसके यूं नाखून चुबाया, जवाब नहीं दिया। मैंने नाखून चलाया, यहां पर जवाब दिया, कौन सी मिट्टी से बनी है। तो उसने बुढ़िया से पूछा, मां जी है क्या ये आपका? मैंने आपको इतना तंग करने की कोशिश की, आप तंग ही नहीं हो रहे।
बुढ़िया ने जो बात कही, सोने के पत्रे पर इस बात को जीवन भर के लिए खुदवा देना। बुढ़िया ने कहा, बेटा मुझे अगले स्टेशन पर तो उतरना ही है, अब तेरा मेरा कितना साथ है, क्यों मैं माथा फोड़ी करूं। क्या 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 सोने के पत्रे पर इस लाइन को खुदवा देना। बुढ़िया ने कहा, बेटा तेरा मेरा साथ कितना है, मुझे तो अगले स्टेशन पे उतरना है। जब जब मन में कषाय पैदा हो किसी के प्रति, तब तब मन में यही चिंतन करना, इसका मेरा कितना साथ है, मुझे तो दो दिन बाद यहां से खिसक जाना है। जब पता है छोटी सी जिंदगी लेकर आए हो, दो दिन बीत गए और दो दिन, कई लोगों के तीन दिन बीत गए, कईयों के साढ़े तीन बीत गए और कई तो पौने चार बीत गए हैं। अब कितनी सी जिंदगी बची, इसमें कितने छाती कुटे, कितने माथी फोड़े करेंगे। तो आज से नियम बना लो, मैं राड नहीं, पक्की बात, पक्की बात, क्या करूंगा? लाड़ की भाषा करूंगा, लाड़ की भाषा बोलूंगा। जब भी कहना होगा लाड़ में अपनी बात कहूंगा, राड़ पूर्वक अपनी बात नहीं कहूंगा। नंबर दो, जिंदगी में अच्छे स्वभाव का मालिक बनने के लिए दूसरी बात हमेशा ध्यान रखिए, और वह है कभी भी किसी भी बात की गांठ मत बांधिए। बहुत बुरी चीज हो जाती है, जिंदगी नरक बन जाती है। अगर आपने मन में किसी के प्रति, चाहे वो मैं हूं या आप हैं, सास है, बहू है, बेटा है, बेटी है, देखो भाई हर इंसान के रिश्ते में उतना ही मिलता है जितना वो अपनी किस्मत में लिखा कर लाया है। कई लोग होते हैं जो दूर के होते हैं तो करीब बन जाते हैं, कई माँ जाए भाई होते हैं जो हमसे दूर हो जाते हैं। तो इसका पता नहीं लगता किसका साथ कितने वर्ष तक रहेगा। कल तक जो हमारे लिए मरता था आज वो हमसे लड़ता है। कल तक जो हमारे लिए मरता था आज वो हमसे ही लड़ता है। कल तक जो हमारी तारीफ कर रहा था आज वही हमारी टिप्पणी कर रहा है। तो वक्त को वक्त बदलते वक्त नहीं लगता है। कल तक जिन कपड़ों को अंग्रेजों के वायसराय पहनते थे, के एन भंडारी साहब, कल तक जिन कपड़ों को कौन पहनते थे? हमारे बीच देश के एक बहुत वरिष्ठ व्यक्ति बैठे हैं, सकल जोधपुर ओसवाल सिंह सभा के अध्यक्ष के एन भंडारी साहब, जो भारतीय जीवन बीमा निगम इंश्योरेंस कंपनी के अंतर्राष्ट्रीय चेयरमैन रहे। पर इस आदमी की विनम्रता इतनी होती है, सामान्य से सामान्य इंसान भी शायद इतना विनम्र नहीं जीता होगा जितना ये देश के सर्वोच्च पद पर पहुंचा हुआ इंसान इतना विनम्रता से जीता है। ये इंसान की विनम्रता होती है। पर मैं आपको यह बताना चाहता हूं, जिंदगी में हर चीज इंसान की लौट कर आती है। कल तक जिन कपड़ों को अंग्रेजों के वाइसराय पहनते थे, यूं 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 चलते थे ना, आज हमारे यहां बैंड बजाने वाले वही ड्रेस पहन रहे हैं। वक्त को वक्त बदलते वक्त नहीं लगता। बोल लो, वक्त को वक्त बदलते वक्त नहीं लगता। इसलिए दूसरा नियम लो, मैं आज के बाद किसी भी बात की देखो जैसे ये कपड़ा है, कहते हैं एक बार भगवान श्री महावीर अपना सत्संग प्रवचन दे रहे थे, तो एक शिष्य यकायक बीच में खड़ा हुआ, कहा भगवान आपकी बातों को सुनकर मन में एक प्रश्न आ रहा है, और यह प्रश्न यह कि दुनिया में बंधन क्या होता है। क्या कहा? बंधन क्या होता है? भगवान ने कुछ भी जवाब नहीं दिया, वो तो अपना प्रवचन देते रहे और बात ही बात में पास में कपड़ा पड़ा था उसको उठाया और यूं क्या कर दिया, गांठ लगा के रख दिया। वो अपना प्रवचन देते रहे। शिष्य को लगा कि शायद आज भगवान जवाब देने के मूड में नहीं है। आधे घंटा सत्संग चल रहा था कि एक और शिष्य खड़ा हुआ, कहा भगवान मेरे मन में जिज्ञासा है कि दुनिया में मोक्ष क्या है। पता नहीं भगवान को क्या सूझा, उन्होंने प्रवचन देते देते ही वो जो वो जो वस्त्र पड़ा था उसको उठाया और उसको खोला और यूं यूं करके यूं करके समेट के वापस रख दिया। सत्संग पूरा हो गया। दोपहर में शिष्य लोग सब बैठे थे, तो पुनः उन दोनों शिष्यों ने करबद्ध होकर पूछा विनय भाव से, भगवान हम समझे नहीं, क्योंकि आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ कि आपको कोई प्रश्न पूछा जाए और आप उसका जवाब न दें, पर आज हम दोनों ने प्रश्न पूछा पर आपने जवाब नहीं दिया। कहा मतलब? कहा भगवान मैंने पूछा था बंधन क्या है और इसने पूछा था मोक्ष क्या है, आपने दोनों बातों का जवाब नहीं दिया। भगवान ने मुस्कुराते हुए कहा मैंने तो दोनों का जवाब दिया, मुंह से नहीं दिया, हाथ से दिया था। कहा भगवान हम समझे नहीं कि याद करो जब तूने पूछा था कि बंधन क्या है तो मैंने क्या किया। कहा भगवान आपने कुछ नहीं किया, एक कपड़ा पड़ा था, पता नहीं क्या जची और आपने गांठ लगाकर छोड़ दिया, और जब इसने पूछा कि मोक्ष क्या है तो आपने कुछ नहीं किया, गांठ खोलकर रख दिया। भगवान ने मुस्कुराते हुए कहा यह जीवन का पाठ है, जैसे कपड़े में गांठ लगी ऐसे ही मन में अगर गांठ लगी है तो इसी का नाम बंधन है, और मन की गांठ का खुल जाना इसी का नाम मोक्ष।